Hi guys welcome to my channel Easy Knitting Classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो देखिए गाइस, यहाँ पे एक बच्चे के स्वेटर लेकर आई हूँ, छोटे बच्चे का। ये बस स्वेटर जो है छः महीने तक के बच्चे को आ जाएगा, इवन नौ महीने तक के बच्चे को ये आराम से आ जाएगा अगर आपका बच्चा ज़्यादा हेल्दी नहीं है तो, ठीक है। और अगर बहुत ज़्यादा हेल्दी बच्चा है तो छः महीने तक तो ये आ जाएगा। तो छोटे बच्चों के स्वेटर के लिए मुझे काफ़ी लोग पूछते हैं कि कैसे बने, कैसे क्या, तो उसके बारे में थोड़ा आपको लेंथ बता देती हूँ, मेजरमेंट, नाप वगैरह की लंबाई अक्सर पूछते हैं लोग। मैंने वैसे नाप बताया हुआ था छोटे बच्चे का, लेकिन आ, लोग फिर भी लंबाई पूछते हैं। तो वैसे एक बात बता देती हूँ मैं आपको कि लंबाई जो है आपने लेनी है अपने बच्चे की हाइट के अकॉर्डिंग, ठीक है। हर बच्चे का साइज थोड़ा अलग अलग होता है, डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे मैं एक जनरल नॉर्मल साइज बताने वाली हूँ, क्योंकि ये स्वेटर मेरे बच्चे का है। जब वो छोटा था, अब तो वो बड़ा हो गया है। जब मेरे बच्चे छोटे थे तब उस उनका है ये स्वेटर। तो अभी मैं आपको इसका फुल मेजरमेंट बताने वाली हूँ। वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, चलिए फिर। अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पैटर्न है मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा ये पैटर्न जो मैंने इसमें ये डिज़ाइन डाला है। बैक साइड से मैंने इसको बिल्कुल सिंपल रखा है। अगर आप इसकी लेंथ की बात करते हैं तो क्योंकि आप लोग लेंथ ज़्यादा पूछते हैं, पहले मैं आपको पूरा बता देती हूँ स्टार्टिंग से, ठीक है। अब देखिए इसमें फंदे की बात कर लेते हैं तो ये है इसका बैक साइड, ठीक है। बैक साइड से आते हैं हम, सबसे पहले बैक साइड से स्टार्टिंग करते हैं। Fifty stitches one into one में मैंने इसमें डाला है, रिब बनाई है और बहुत थोड़ी सी रिब बनाई है, जस्ट सिक्स सिक्स रोज की बनाई है। आप देखेंगे यहाँ पे ये एक इंच भी पूरी नहीं है, ठीक है। तो पौन इंच की छः सिलाइयों का मैंने ये रिब बनाई है, वन इंटू वन में बनाई है। तो ये वाला रिब पैटर्न भी मेरे चैनल पर आपको इसका सेपरेट वीडियो मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद अगर इसके बाद फिर मैं पूरा निट करती हुई गई हूँ, वन साइड निट किया है मैंने, वन साइड पर्ल किया है, ठीक है। देखिए एक साइड से सीधा, एक साइड से उल्टा मैंने बनाया है। इसमें बनाते हुए मैंने इसकी लेंथ कंप्लीट किया। अब लेंथ की बात करते हैं, मैंने इसको लेंथ बनाया हुआ है। अगर बॉर्डर से देखते हैं ना तो यहाँ पे देख लेते हैं, साढ़े छः इंच, ठीक है। बॉर्डर से साढ़े छः इंच, तो बॉर्डर के ऊपर मैंने यहाँ पे इसको साढ़े तीन इंच बनाया है। तो अब हम इसके और इसके बाद नेक दिया है मैंने, नेक की कटिंग नहीं दी है बेसिकली, क्योंकि छोटे बच्चों के स्वेटर में नेक कटिंग जरूरी नहीं होती है, ठीक है। अब यहाँ पे हम फ्रंट पे आ जाते हैं। पचास फंदों के साथ इसका बैक पार्ट स्टार्ट किया है। सेम हम यहाँ पे पचास, जब हम इसको फ्रंट ओपन बनाते हैं कार्डिगन लुक में, तो हम क्या करते हैं, जब हम नॉर्मल स्वेटर बनाते हैं बंद वाला, ठीक है, तो उसमें हम सेम फंदे डालते हैं आगे पीछे एक जैसे। अगर हम इसको फ्रंट ओपन बनाते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए बटन लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं फ्रंट ओपन है, कार्डिगन है, है ना। तो इसमें 50 के हाफ जो स्टिचेस होंगे 25 25, तो हम यहाँ से लेके ये जहाँ यहाँ पे जो डिजाइन डाला हुआ है यहाँ से लेके यहाँ तक हम 25 रखेंगे। प्लस ये जो पट्टी, ये जो ये स्ट्रेट बॉर्डर चल रहा है ना, ये वाला स्ट्रेट लाइन, इसमें हम पाँच पाँच फंदे, छः छः, सात सात, आठ आठ, आप देख सकते हैं इस पट्टी को आप कितने फंदों का बनाना चाहते हैं, ठीक है।
इसे आप जितने भी फंदों का बनाना चाहें, मैंने यहाँ पे पाँच फंदों का लिया है तो मैंने यहाँ पे टोटल एक पार्ट में थर्टी स्टिचेस लिए हैं, ठीक है। ये हम अलग से फंदे डालते हैं, जितने भी आप बनाना चाहें। तो पच्चीस ये, पाँच ये, पच्चीस ये, पाँच ये, तो तीस तीस फंदे हमने दोनों साइड से लिए हैं, ठीक है। इसके बाद इसको सेम वही पौन इंच वन टू वन की रिब बनाते हुए इसको सीधा बनाते हुए मैं गई हूँ, ठीक है। इसकी लेंथ मैंने जो भी डिजायर लेंथ होती है वो अपनी कंप्लीट कर लेते हैं। बच्चे, छोटे बच्चे का जो लेंथ होता है, एक्चुअली ये जब मैंने अपने बच्चे के लिए बनाया था, छः महीने तक के बच्चे के लिए, मेरे बच्चे को बहुत लूज था। सॉरी गाइस, मेरा थोड़ा <laughs> गला खराब है। तो यहाँ से हम यहाँ आर्म होल आता है, आर्म होल तक नापते हैं। आर्म होल से देखिए सिक्स इंच, साढ़े छः भी नहीं है, सिक्स इंच के आसपास है, ठीक है, सिक्स इंच है ये। तो इसके बाद फिर जब हम यहाँ पे आर्म होल कटिंग करते हैं, थ्री टू वन में करेंगे, ठीक है, थ्री टू वन। देखिए जीरो से लेके पाँच साल तक के बच्चे का जो आर्म होल कटिंग होता है, जो डेप्थ होती है, वो थ्री टू वन में होती है। और कभी-कभी तो मैं शोल्डर कट करती भी नहीं हूँ, मैंने ऐसे कई स्वेटर डाल रखे हैं अपने चैनल पे। अब इसके बाद देखिए आर्म होल से लेके यहाँ तक की लेंथ मैं आपको बताती हूँ, शोल्डर तक की ये मैंने चार इंच रखी है, छः और चार दस, तो टोटल इस स्वेटर की लेंथ जो है यहाँ पे देखेंगे साढ़े नौ है, यानी कि ये साढ़े तीन रखा हुआ है मैंने, ठीक है, साढ़े तीन ये छः ये, और छोटे बच्चे का इतना ही होना चाहिए। अब इसके यहाँ से मैं साढ़े तीन मैंने बनाया, तीन तो एक की कटिंग कर दी। इसके बाद फिर मैं शोल्डर पे आ गई। शोल्डर पे मैंने कितने फंदे रखे हैं, देखिए शोल्डर पे मैंने चौदह फंदे रखे हैं, फोर्टीन स्टिचेस यहाँ पे, ठीक है। और नेक जस्ट मैंने ऊपर ही ऊपर कट किया। नेक मैंने कब कट किया है यहाँ पे देखेंगे आप, आ, ये देखेंगे ऊपर से एक इंच पहले से मैंने कट किया बस, ठीक है। तो नेक मैंने कटिंग, नेक कटिंग की मेरी सेपरेट वीडियो पड़ी हुई है, उसमें मैं बताऊंगी। वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, कुछ लोग बिल्कुल भी देखना पसंद नहीं करते ज़्यादा लंबे वीडियो को, ठीक है। फ्रंट और बैक पार्ट की बात हो गई। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं स्लीव्स की। तो स्लीव्स की लेंथ देख लेंगे हम यहाँ पे कितनी रखी है हमने, ये देखेंगे यहाँ पर देखेंगे ये हमारे पास पौने सात इंच है और यहाँ हमारे पास सात इंच है, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे थोड़ा सा डेप्थ दे देते हैं ना, कटिंग दे देते हैं। अब देखेंगे इसमें फंदे हमने कितने रखे थे, पंद्रह मैंने यहाँ पे ये फंदे लिए हैं, ठीक है, ये बॉर्डर वाले फिफ्टीन एक साइड से ये सीधे और फिफ्टीन जो है उल्टे, तो यानी कि टोटल तीस फंदे मैंने यहाँ बॉर्डर पे लिए हैं। छोटे बच्चे की कलाई बहुत छोटी होती है, तीस फंदे भी काफ़ी होते हैं, ठीक है। और लेंथ पौने सात यहाँ पे और सात लेंथ हम यहाँ पे रख लेते हैं इंच, ठीक है। तो बच्चे की इतनी लेंथ काफ़ी होती है छोटे बच्चे के स्वेटर के लिए। तो बस यही था मेजरमेंट, और आप इसी तरह से बना सकते हैं अगर आप ये इस तरह का स्वेटर बनाना चाहते हैं तो। और अगर आपको चाहिए कि इसका फुल ट्यूटोरियल मैं आपके लिए लेकर आऊँ, वैसे मैंने डाला हुआ है मेरे चैनल पे, को बनाने के लिए मैंने जो इसमें निडल यूज़ की है वो दस नंबर की सलाइयाँ यूज़ की हैं, ठीक है? और दस नंबर की सिलाइयाँ बॉर्डर पे भी मैंने दस नंबर की सिलाई रखी हुई है और यहाँ ऊपर भी मैंने दस नंबर की सिलाई ही यूज़ की है। बटन आप लगा सकते हैं, आप बटन की जगह चिट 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 बटन्स जो होते हैं ना, वो भी लगा सकते हैं बच्चों के लिए, वो भी बहुत ठीक रहता है। गला आप इसी तरह का बनाइएगा ज़्यादा डीप मत बनाइएगा, क्योंकि होता क्या है, बच्चों का जो गला थोड़ा सा ओपन रहता है ना तो उससे बच्चों को थोड़ा ठंड लगता है गले में। इसलिए बच्चों का गला जो है टाइट होना चाहिए, गले से थोड़ा सा सटा हुआ होना चाहिए पास में। और वूल की बात कर लेते हैं तो नॉर्मल जो वूल होती है आ, मैंने शायद इसमें वर्धमान की मिलेनियम यूज़ की है है ना? यस वर्धमान की मिलेनियम वूल मैंने यूज़ की है दोनों ही वूल मेरे पास मिलेनियम है ये वाइट और ब्लू कलर कॉम्बिनेशन आप इसे कितने भी कलर में बना सकते हैं मल्टी कलर में भी आप इसको बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा आएगा मल्टी कलर में अगर आप इसे बनाएँगे। तो मेरे पास दो कलर की वूल थी। एक्चुअली ये मेरा सबसे फ़र्स्ट एंड फ़र्स्ट स्वेटर है जब मैंने अपने बच्चों के लिए फ़र्स्ट टाइम निट किया था। वैसे तो मैं निट काफ़ी टाइम से बचपन से ही करती चली आ रही हूँ, खुद के बचपन से, बट मैंने ये अपने बच्चों के लिए फ़र्स्ट स्वेटर निट किया था, ठीक है? तो मेरे पास उस समय ये दो वूल ये अवेलेबल थी तो मैंने उससे ये बनाया था। तो ऊन भी इसमें बहुत कम लगी है, मैं आपको ऊन का भी वेट करके बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे ज़ीरो है, जो लोग जानना चाहते हैं कि छोटे बच्चे के स्वेटर में कितना ऊन लगता है, वो मैं बता देती हूँ आपको। देख सकते हैं आप यहाँ पे, खुद देख सकते हैं 87 ग्राम ओनली। 100 ग्राम ऊन लीजिएगा, 50 ग्राम वाइट, 50 ग्राम ब्लू या जो भी कलर आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। तो 100 ग्राम ऊन में आप एक स्वेटर बना के कंप्लीट कर सकते हैं अपने बच्चे का। तो आई होप कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा और हाँ share जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों की तरह और लोग भी मेरी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें, लाभ उठा सकें, ठीक है। तो क्योंकि काफ़ी लोग होते हैं जिनको सही और करेक्ट नाप नहीं पता होता है कि अब बच्चे का स्वेटर बनाना चाहते हैं, बिगनर्स होते हैं, मन में मतलब उमंग जागती है कि हाँ हम भी कुछ करें किसी के वीडियो देख के, लेकिन उनके पास एक सही मेजरमेंट नहीं होता है। तो आप उसको मेरे वीडियो को share कर सकते हैं तो उनके पास एक सही मेजरमेंट चला जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।